Hi guys, welcome to Current Affairs Funda. Friends, ये October fourth week current affairs की रिवीजन क्लास है। जो भी एस्पिरेंट्स हमारे Daily current affairs देखते हैं उनके लिए Current Affairs रिवाइज करने का ये अच्छा सोर्स है, और जिन्होंने अब तक नहीं देखे हैं वे लोग October फोर्थ वीक के कंप्लीट Current Affairs इस वीडियो से कवर कर सकते हैं। October first week, second week और थर्ड वीक की Current Affairs वीडियो ऑलरेडी हमारे चैनल पर अपलोडेड हैं, आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा। चलिए करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। India has assumed the chairmanship of the governing body of International Labour Organization after a gap of how many years? The correct answer is option D. तो भारत ने 35 वर्षों के बाद अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन आईएलओ की शासी निकाय की अध्यक्षता की है। फ्रेंड्स, आईएलओ का हेडक्वार्टर है जिनेवा इन स्विट्जरलैंड और 1919 में इसकी स्थापना की गई थी। Labour and employment secretary Apurva Chandra को आईएलओ की गवर्निंग बॉडी का चेयरमैन बनाया गया है। फ्रेंड्स, 127 इसके मेंबर कंट्रीज हैं और ministry of labour and employment के मिनिस्टर ऑफ स्टेट्स हैं Santosh Gangwar ji. Union Cabinet approved the MOU signed between India and which country on cooperation in exploration and usage of outer space for peaceful purposes? The correct answer is option B. तो केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत और नाइजीरिया के बीच शांतिपूर्ण उद्देश्यों के लिए बाह्य अंतरिक्ष की खोज और उपयोग में सहयोग पर सहमति पत्र पर हस्ताक्षर किए हैं। फ्रेंड्स, नाइजीरिया के प्रेसिडेंट हैं मोहम्मदू बुहारी, कैपिटल है आबूजा और करेंसी है नाइजीरियन नायरा। फ्रेंड्स, नाइजीरिया और नाइजर दोनों अफ्रीकन कंट्रीज हैं, जैसा कि आप मैप से भी देख पा रहे होंगे। नाइजीरिया की कैपिटल आबूजा है, जबकि नाइजर की कैपिटल है नियामी। तो ये मैच द फॉलोइंग्स में पूछा जा सकता है, इसलिए इन दोनों कंट्रीज की कैपिटल आप याद रखना। आगे बढ़ते हैं। The central government amended which state और UT's Panchayat Raj Act to establish district development councils in all of its districts? The correct answer is option D. तो केंद्र सरकार ने सभी जिलों में जिला विकास परिषदों की स्थापना करने के लिए जम्मू एंड कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश के पंचायत राज अधिनियम में संशोधन किया है और ये एक्ट है पंचायती राज एक्ट 1989 और इसके तहत डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल्स और डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग कमेटी इनकी स्थापना की जाएगी और इनका कार्यकाल रहेगा 5 साल। फ्रेंड्स, जम्मू एंड कश्मीर 31 अक्टूबर 2019 से यूनियन टेरिटरी के रूप में अस्तित्व में आया। यहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं मनोज सिन्हा। श्रीनगर समर, तो जम्मू यहाँ की विंटर कैपिटल है। अगर यहाँ के करंट अफेयर की बात करें तो यहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा जी ने स्पैरो सिस्टम को लॉन्च किया है और ये लॉन्च किया गया यहाँ के एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस ऑफिसर्स के लिए। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन इस तरह से भी पूछा जा सकता है कि किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस ऑफिसर्स के लिए स्पैरो सिस्टम को यूज किया, स्पैरो सिस्टम को लॉन्च किया गया, तो आंसर होगा Jammu and Kashmir.
Which Central Armed Police Forces signed an MOU with IIT Delhi and the DRDO to prepare tech experts from among force? The correct answer is option C. तो सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स यानी सीआरपीएफ ने तकनीकी विशेषज्ञों को तैयार करने के लिए आईआईटी दिल्ली और डीआरडीओ के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। फ्रेंड्स, सीआरपीएफ इंडिया की largest central armed police force है। इसका मोटो है सर्विस एंड लॉयल्टी। फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन इस तरह से भी फ्रेम किया जा सकता है कि सीआरपीएफ ने तकनीकी विशेषज्ञों तैयार करने के लिए डीआरडीओ और किस आईआईटी के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं, तो आंसर होगा IIT Delhi. Which bank introduced the banking services on WhatsApp for its customers? Correct answer is option C. तो आईडीबीआई बैंक ने अपने ग्राहकों के लिए व्हाट्सएप पर बैंकिंग सेवाएं पेश की हैं। आईडीबीआई का मतलब है industrial development bank of India. और फ्रेंड्स, इसका हेडक्वार्टर्स है मुंबई में। स्लोगन है बैंकिंग फॉर ऑल, आओ सोचे बड़ा। Which state has become the first state to regulate the rates of face masks during COVID-19 pandemic? Correct answer is option D. तो कोविड नाइनटीन महामारी के दौरान फेस मास्क की दरों को विनियमित करने वाला पहला राज्य महाराष्ट्र बन गया है और इसके तहत अब एन नाइन्टी फाइव मास्क का रेट होगा उन्नीस रुपए से पचास रुपए के बीच में। महाराष्ट्र के सीएम है उद्धव ठाकरे, गवर्नर हैं भगत सिंह कोश्यारी और कैपिटल है मुंबई। फ्रेंड्स, अगर हम महाराष्ट्र से जुड़े Current Affairs की बात करें तो महाराष्ट्र की पहली वुमेन इलेक्शन कमिश्नर नीला सत्यनारायण, इनका निधन हो गया है। तो क्वेश्चन इस तरह से भी फ्रेम किया जा सकता है कि नीला सत्यनारायण जिनका हाल ही में निधन हो गया है, वे किस राज्य की पहली वुमेन इलेक्शन कमिश्नर थी? तो आंसर होगा महाराष्ट्र। साथ ही न्यू डेवलपमेंट बैंक, जिसे ब्रिक्स बैंक भी कहते हैं, इसने मुंबई मेट्रो के लिए 241 मिलियन डॉलर का लोन अप्रूव किया है। साथ ही वर्ल्ड का largest plasma therapy project, project Platina, ये महाराष्ट्र में लॉन्च किया गया। और यहाँ के सीएम उद्धव ठाकरे ने my family my responsibility initiative शुरू किया है। Who represented India at the first ever virtual Youth 20 Global Summit? The correct answer is option B. तो पहली वर्चुअल यूथ ग्लोबल समिट में भारत का प्रतिनिधित्व किरण रिजिजू ने किया है। Friends, Kiren Rijiju minister of state of the ministry of youth affairs and sports के साथ साथ minister of state in the ministry of minority affairs of India भी हैं। और इस वाई ट्वेंटी ग्लोबल समिट का थीम रहा government youth dialogue on post COVID nineteen opportunities और इस समिट को होस्ट किया है सऊदी अरेबिया ने।
Which life insurance company has launched Invest 4G plan with multiple saving options protection cover? The correct answer is option D. तो Canara HSBC Oriental Bank of Commerce Life Insurance Corporation Limited, इस बीमा कंपनी ने multiple saving option protection cover के साथ इन्वेस्ट 4G प्लान लॉन्च किया है और इस लाइफ इंश्योरेंस कंपनी का हेडक्वार्टर है Gurugram in Haryana. Which state is implementing the Smart Blackboard scheme in 80,000 government schools to ensure better teaching environment? The correct answer is option C. तो बेहतर शिक्षण माहौल सुनिश्चित करने के लिए 80,000 सरकारी स्कूलों में स्मार्ट ब्लैक बोर्ड योजना का जो शुरुआत की है वो की है तमिलनाडु ने। तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर हैं ई के पलनीस्वामी, कैपिटल है चेन्नई और गवर्नर है बनवारी लाल पुरोहित। तमिलनाडु की अगर बात करें तो पुडुचेरी, केरल, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश से लैंड बॉर्डर शेयर करता है। और फ्रेंड्स एक फैक्ट और आपको मैं ये बता देता हूँ, ये काफ़ी एग्जाम्स में पूछा भी जा चुका है और आगे भी ये पूछा जाता रहेगा क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। देखिए जितने भी सभी स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज की बात करें तो इनमें दिल्ली सबसे मोस्ट अर्बनाइज्ड है और अगर केवल स्टेट्स की बात करें तो गोवा मोस्ट अर्बनाइज्ड स्टेट है। और अगर मेजर स्टेट्स की बात करें, बड़े स्टेट्स की बात करें तो उनमें तमिलनाडु मोस्ट अर्बनाइज्ड स्टेट है। Which minister launched Cured CSIR partnered clinical trials website? The correct answer is option C. तो हर्षवर्धन ने cured CSIR clinical trial website की शुरुआत की है। फ्रेंड्स क्योर्ड का मतलब है CSIR assured repurposed drugs और ये वेबसाइट ड्रग्स, डायग्नोस्टिक्स, ट्रायल्स इन सभी के बारे में जानकारी प्रोवाइड कराती है। फ्रेंड्स डॉक्टर हर्षवर्धन की अगर बात करें तो ये minister of science and technology, minister of health and family family welfare के साथ साथ मिनिस्टर ऑफ अर्थ साइंसेज भी हैं। Doctor Jayant Madhav, who recently passed away, was a renowned economist from which state? The correct answer is option B. तो प्रसिद्ध अर्थशास्त्री डॉक्टर जयंत माधव जिनका हाल ही में निधन हो गया, ये आसाम से थे। आसाम के सीएम है सर्बानंद सोनोवाल, गवर्नर है जगदीश मुखी और कैपिटल है तेजपुर। आसाम की अगर बात करें तो भूटान, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, वेस्ट बंगाल के साथ साथ बांग्लादेश के साथ ही अपनी लैंड बॉर्डर शेयर करता है। फ्रेंड्स एक फैक्ट और याद रखना इनके साथ, जो डॉक्टर जयंत माधव हैं ये एशियन डेवलपमेंट बैंक में एज ए डायरेक्टर भी सर्व कर चुके हैं। तो क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि डॉक्टर जयंत माधव जिनका हाल ही में निधन हुआ है, ये किस बैंक में एज ए डायरेक्टर काम कर चुके थे? तो आंसर होगा Asian Development Bank. Who launched Life in Miniature project for cultural transmission?
Correct answer is option D. तो सांस्कृतिक प्रसारण के लिए प्रहलाद सिंह पटेल, इन्होंने life in miniature project launch किया है। फ्रेंड्स, जो प्रहलाद सिंह पटेल है ये union minister of state for culture and tourism है। फ्रेंड्स देखिए, जो ये मिनिएचर पेंटिंग्स होती है ये नॉर्मल पेंटिंग्स के मुकाबले छोटे साइज की होती हैं और ये इनकी पहचान होती है। Who has been named as the brand ambassador of LG Signature? Correct answer is option A. तो LG Signature के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में लुइस हैमिल्टन को नियुक्त किया गया है। Friends, Lewis Hamilton British F1 racing driver हैं जो मर्सिडीज टीम के लिए रेसिंग करते हैं। Which agency organises the National Conference on Vigilance and Anti Corruption? The correct answer is option D. तो सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन यानी सीबीआई द्वारा National Conference on Vigilance and Anti Corruption इसका आयोजन किया जाता है और इसका इनॉग्रेशन किया गया है प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा और इसका थीम रहा है सतर्क भारत समृद्ध भारत यानी vigilant India prosperous India. Vigilance का मतलब होता है जागरूकता। और फ्रेंड्स, सीबीआई के डायरेक्टर हैं ऋषि कुमार शुक्ला। और फ्रेंड्स याद रखना कि सीबीआई एकेडमी उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद में स्थित है और इसकी सीबीआई की पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है Ministry of Personnel, Public Grievances and Pensions. Next question, which state or UT has recently announced an exception of road tax on all the EVs or battery operated vehicles under its latest electric vehicle policy? EVs का मतलब है friends electric vehicles. Correct answer is option A. तो दिल्ली ने हाल ही में अपनी नवीनतम इलेक्ट्रिक वाहन नीति के तहत सभी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स या बैटरी चालित वाहनों पर रोड टैक्स में छूट की घोषणा की है। फ्रेंड्स, न्यू दिल्ली ने अगस्त 2020 में अपनी नई इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी लॉन्च की थी। और फ्रेंड्स याद रखना कि तेलंगाना ने भी अगस्त में ही अपनी इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी लॉन्च की थी और इसने भी इस तरह के एग्जेम्पशंस अपनी पॉलिसी के तहत दिए हैं, जिसमें रोड टैक्स माफ़ किया गया है, रजिस्ट्रेशन फीस माफ़ की गई है। और दिल्ली के जो एलजी हैं वह हैं अनिल बैजल, सीएम है अरविंद केजरीवाल और डिप्टी सीएम है मनीष सिसोदिया। और फ्रेंड्स अगर दिल्ली से जुड़े Current Affairs की बात करें तो इंडिया का पहला public electric vehicle charging plaza ये दिल्ली में लॉन्च किया गया, इनॉग्रेट किया गया। साथ ही दिल्ली गवर्नमेंट ने ट्रांसप्लांटेशन पॉलिसी इसको लॉन्च किया है। युद्ध प्रदूषण के विरुद्ध ये भी दिल्ली गवर्नमेंट द्वारा लॉन्च किया गया anti air pollution campaign. Which union minister addressed the first ever ministerial meeting of G20 anti-corruption working group?
Correct answer is option B. तो डॉक्टर जितेंद्र सिंह जो कि union minister of state development of north eastern region, MOS PMO, personnel public grievances, pensions, atomic energy and space, ये सभी मंत्रालय इनके पास हैं। तो इन्होंने G twenty anti corruption working group की पहली मंत्री स्तरीय बैठक को संबोधित किया है। फ्रेंड्स, जी ट्वेंटी में ट्वेंटी मेंबर्स हैं, उन्नीस countries plus one European Union, और इसकी स्थापना उन्नीस सौ निन्यानवे में की गई थी। फ्रेंड्स, जी ट्वेंटी की चेयरमैनशिप इस वक्त सऊदी अरब के पास है। भारत दो हज़ार बाईस में जी ट्वेंटी समिट होस्ट करेगा और दो हज़ार इक्कीस की जो जी ट्वेंटी समिट है ये रोम, इटली में होगी। और फ्रेंड्स देखिए, जी ट्वेंटी शेरपा मीटिंग में जो भारत के शेरपा हैं ये हैं सुरेश प्रभु। शेरपा जो होता है वो जी ट्वेंटी जो भी ये समिट है तो throughout summit planning, negotiations, task implementation, इन सभी के कार्य को देखता है। A team of scientists has discovered India's first dragonfly fossil in which state? The correct answer is option B. तो वैज्ञानिकों की एक टीम ने भारत का पहला ड्रैगनफ्लाई जीवाश्म झारखंड राज्य में खोजा है। और फ्रेंड्स ये बताया गया है कि ये जो जीवाश्म है ये 2.5 मिलियन ईयर्स ओल्ड है। और झारखंड के सीएम है हेमंत सोरेन, गवर्नर हैं यहाँ की द्रौपदी मुर्मू और कैपिटल है रांची। फ्रेंड्स, झारखंड से जुड़े अगर Current Affairs की बात करें तो यहाँ की सोहराई खोवार इस पेंटिंग को जीआई टैग मिला है हाल ही में। और झारखंड राज्य ने अपना नया, नया स्टेट एम्बलम लॉन्च किया है। और ये जो नया एम्बलम है ये हरे रंग का एक सर्कल है जिसके बीच में नेशनल एम्बलम है, इसके नीचे सत्यमेव जयते भी लिखा है। As per the study published in the Lancet Journal, what is the life expectancy of India in 2019? The correct answer is option D. तो लैंसेट पत्रिका में छपे अध्ययन के अनुसार प्रकाशित 2019 में भारत की जो जीवन प्रत्याशा या लाइफ एक्सपेक्टेंसी रही है वो है 70.8 ईयर्स। फ्रेंड्स देखिए, जो ये लाइफ एक्सपेक्टेंसी होता है ये उतने सालों को दर्शाता है जो कि एक व्यक्ति जीने की उम्मीद कर सकता है। और जो ये द लांसेट है ये एक जनरल में, ये एक मेडिकल जर्नल है जिसे कि 1823 में एक इंग्लिश सर्जन थॉमस वैकले ने फाउंड किया था। और लांसेट का मतलब होता है स्कल्पेल, यानी एक जो सर्जरी के टाइम पे जो एक छुरी यूज की जाती है डॉक्टर द्वारा उसे बोलते हैं लैंसेट। आगे बढ़ते हैं। Intellectual Property Literacy Week was celebrated on which day?
The correct answer is option B. तो बेसिकली यहाँ पर बताना है कि किस सप्ताह बौद्धिक संपदा साक्षरता सप्ताह मनाया गया, तो आंसर होगा 15 से 23 अक्टूबर। फ्रेंड्स, इस तरह के क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं और हाल ही में कई तरह के इस तरह के सप्ताह बनाए गए, जैसे पोषण माह मनाया गया, इसी तरह से पोषण वीक भी बनाया गया। तो ये सभी आपके एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं, तो इनको आप नोट डाउन कर लिया कीजिए। और इस मौके पर देखिए 15 तारीख से शुरू हुआ, तो 15 तारीख से क्यों शुरू किया गया? क्योंकि 15 तारीख को जो हमारे फॉर्मर प्रेसिडेंट और scientist late doctor APJ Abdul Kalam है, इनकी बर्थ एनिवर्सरी मनाई जाती है। तो इस मौके पर जो हमारे एजुकेशन मिनिस्टर हैं श्री रमेश पोखरियाल निशंक, इन्होंने Kapila Kalam programme for intellectual property literacy and awareness campaign इसको लॉन्च किया है। और फ्रेंड्स, एक फैक्ट और याद रखना कि 2018 में मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन द्वारा इंस्टीट्यूशन इनोवेशन काउंसिल इसकी स्थापना की गई थी। The US Food and Drug Administration approved Inmazeb as the first FDA approved treatment for which disease? The correct answer is option B. तो अमेरिकी खाद्य एवं औषधि प्रशासन ने इनमाजेब को इबोला बीमारी के लिए पहले एफडीए अनुमोदित उपचार के रूप में मंजूरी दी है। फ्रेंड्स, इसे आप बोल सकते हैं R E G N E B three. Friends, जो इबोला है इस बीमारी में शरीर में नसों से खून बाहर आना शुरू हो जाता है और जिससे इंटरनल ब्लीडिंग भी शुरू हो जाती है। इसमें फ्रेंड्स 90% जो पेशेंट होते हैं उनकी डेथ हो जाती है और ये मरीज के संपर्क में आने से फैलता है। और इबोला फ्रेंड्स एक नदी का नाम है जो कि कोंगो में बहती है, तो उसी के नाम पर इस डिजीज का नाम दिया गया है। SBI Card launched a contactless multi-purpose card in partnership with which rapid transit system? The correct answer is option A. तो SBI card ने दिल्ली मेट्रो के साथ साझेदारी में एक कॉन्टैक्टलेस मल्टीपर्पस कार्ड को लॉन्च किया है। फ्रेंड्स देखिए, इस कार्ड का जो फायदा ये रहेगा कि ये एक मल्टीपर्पस कार्ड है जो कि क्रेडिट कार्ड के साथ साथ एक मेट्रो स्मार्ट कार्ड के रूप में भी यूज किया जा सकेगा। Which company has been selected by the government to connect 5000 village under BharatNet project by March 2021? The correct answer is option D. तो मार्च 2021 तक भारतनेट परियोजना के तहत 5000 गांव को जोड़ने के लिए सरकार ने ह्यूज कम्युनिकेशन का चयन किया है। फ्रेंड्स देखिए, भारत सरकार का जो टारगेट है वो 2.5 लाख विलेज पंचायत को कनेक्ट करना है हाई स्पीड ब्रॉडबैंड सर्विस से, और इसका टारगेट रहेगा अगस्त 2021 तक। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है कि जो 2.5 लाख विलेज पंचायत हैं इनको हाई स्पीड ब्रॉडबैंड सर्विस से जोड़ने का जो टारगेट है वो किस वर्ष तक पूरा करने का सरकार ने आ, सोचा है, तो आंसर होगा अगस्त 2021।
As per the Arton Capital's Passport Index, which country emerged as the country with the most powerful passport in the world? Correct answer is option D. तो आर्टन कैपिटल के पासपोर्ट इंडेक्स के अनुसार न्यूजीलैंड दुनिया में सबसे शक्तिशाली पासपोर्ट वाला देश बनकर उभरा है। फ्रेंड्स, न्यूजीलैंड की जो पीएम है वह है जेसिंडा आर्डन और इन्हें हाल ही में रिइलेक्ट किया गया है। इनका सेकंड टर्म अब शुरू हो चुका है, तो ये भी आप याद रखना। कैपिटल है वेलिंगटन और करेंसी है न्यूजीलैंड डॉलर। फ्रेंड्स, और अगर इस इंडेक्स की बात करें तो इसमें जो भारत का रैंक है वो है फिफ्टी एट्थ, अट्ठावनवीं पोजीशन भारत की है। फ्रेंड्स देखिए, जो न्यूजीलैंड है, आप मैप से देखिए, ये दो मेन लैंड मासेस को कंसिस्ट करता है, मतलब दो मेन लैंड मासेस इसके अंडर में आते हैं। एक तो है नॉर्थ आइलैंड जो कि आप देख रहे होंगे, इसमें हैमिल्टन, ऑकलैंड, वेलिंगटन ये सिटीज आती हैं। दूसरा है साउथ आइलैंड जिसमें क्राइस्टचर्च सिटी आती है। और फ्रेंड्स देखिए, एक होता है हेनली पासपोर्ट इंडेक्स 2020, इसको टॉप किया था जापान ने और इंडिया की इसमें रैंक थी eighty fourth. United Nations World Development Information Day is celebrated every year on which day? The correct answer is option C. तो संयुक्त राष्ट्र विश्व विकास सूचना दिवस हर साल 24 अक्टूबर को मनाया जाता है। Which country has introduced flash flood guidance services for South Asia? The correct answer is option A. तो भारत ने दक्षिण एशिया के लिए फ्लैश फ्लड गाइडेंस सेवा की शुरुआत की है। और फ्रेंड्स, इसके तहत इंडिया, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, श्रीलंका, जितनी भी ये साउथ एशियन कंट्रीज हैं, इन सभी को जो फ्लड की जो वार्निंग होती है वो प्रोवाइड करा दी जाएगी फ्लड आने से पहले। और जो हमारे ये इंडिया मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है, इसके डायरेक्टर जनरल हैं डॉक्टर एम मोहापात्रा। और फ्रेंड्स, ये इंपॉर्टेंट है जो मैं आपको बता रहा हूँ, Indian tsunami early warning system, early warning centre, ये जो है ये हैदराबाद स्थित Indian National Centre for Ocean Information Services यहाँ पर लोकेटेड है, मतलब इस इंस्टीट्यूट के अंदर इसका कैंपस है। तो आप ये याद रखना कि ये दोनों इंस्टीट्यूट हैदराबाद में है। और फ्रेंड्स, जो इस फ्लैश फ्लड सर्विसेज के तहत 6 से 24 घंटे पहले बाढ़ की चेतावनी के लिए एक अलर्ट जारी कर दिया जाएगा। फ्रेंड्स, फ्लैश फ्लड, जो ये फ्लैश फ्लड है, इसका मतलब है कि बारिश होने के 6 घंटे के भीतर भीतर ही फ्लड आ जाती है, तो उसे कहते हैं फ्लैश फ्लड। तो ये टर्म भी आप मतलब जनरल जानकारी याद रखना कि बारिश होने के 6 घंटे के अंदर अंदर जब फ्लड आ जाती है तो उसे फ्लैश फ्लड का नाम दिया जाता है।
Recently which Arab nation agreed to recognise Israel after United Arab Emirates and Bahrain? The correct answer is option D. तो हाल ही में सूडान ने संयुक्त अरब अमीरात और बहरीन के बाद इजराइल को मान्यता देने पर अपनी सहमति व्यक्त की है। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले इजराइल को मान्यता जिस अरब नेशन ने दी थी वो था इजिप्ट, उसके बाद जॉर्डन और उसके बाद फिर यूनाइटेड अरब अमीरात, फिर बहरीन और अब नंबर आया है सूडान। और फ्रेंड्स ये जो सब एग्रीमेंट चल रहे हैं इसका नाम दिया गया है अब्राहम एकॉर्ड्स। तो ये पहले यूनाइटेड स्टेट्स, यूएई और इसराइल के बीच साइन हुआ और अब इसमें कंट्रीज जुड़ती जा रही हैं। तो अब इसमें आपका सूडान भी जुड़ गया है और इससे पहले बहरीन भी जुड़ गया था। सूडान की कैपिटल है खार्टूम और यहाँ के पीएम है अब्दुल्ला हमडोक, करेंसी है सूडानीस पाउंड। फ्रेंड्स सूडान और साउथ सूडान ये दो अलग कंट्रीज हैं, याद रखना। साउथ सूडान जो है ये लैंडलॉक कंट्री है, जबकि सूडान जो है ये रेड सी से अपना कोस्टल एरिया शेयर करता है। और फ्रेंड्स जो साउथ सूडान है इसकी कैपिटल है Juba. India International Food and Agri Week was organised on which day? The correct answer is option A. तो भारत अंतर्राष्ट्रीय खाद्य और कृषि सप्ताह का आयोजन ये 16 से 22 अक्टूबर के बीच किया गया है। Which micro state of Europe has joined IMF as its 119th member? The correct answer is option C. तो एंडोरा को आईएमएफ यानी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के 190वें सदस्य के रूप में शामिल किया गया है। फ्रेंड्स देखिए, माइक्रो स्टेट्स काफ़ी छोटे स्वतंत्र देश होते हैं, चाहे एरिया वाइज बात की जाए या फिर पॉपुलेशन वाइज। यूरोप में मुख्यतः छह माइक्रो स्टेट हैं, Malta, Monaco, San Marino, Vatican City, Andorra and Liechtenstein. Andorra की कैपिटल है एंडोरा लावेलिया, करेंसी है यूरो। मैप से आप इसकी लोकेशन देख सकते हैं। स्पेन और फ्रांस के बॉर्डर के बीच ये एक छोटा सा स्टेट है या या ये कंट्री कह सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। Which state secured the first rank in implementing the Prime Minister Atmanirbhar Nidhi Scheme, Swanidhi Scheme? The correct answer is option C. तो उत्तर प्रदेश राज्य ने पीएम आत्मनिर्भर निधि योजना, स्वनिधि योजना को लागू करने में पहला स्थान हासिल किया है और इसने सभी कैटेगरीज में फर्स्ट रैंक हासिल की है, चाहे वह एप्लीकेशन हो, सैंक्शंस हो या फिर डिसबर्समेंट हो। और सेकंड रैंक इसमें आई है मध्य प्रदेश की, थर्ड रैंक है तेलंगाना की। सिटीज़ की बात की जाए तो टॉप थ्री सिटीज़ हैं Varanasi, Lucknow and Aligarh. Friends, Prime Minister Svanidhi scheme Ministry of Housing and Urban Affairs द्वारा लॉन्च की गई है। इसमें दस हजार रुपये तक का सिक्योरिटी फ्री लोन रेडी वालों या फिर स्ट्रीट वेंडर्स को दिया जा रहा है।
अगर हम उत्तर प्रदेश से जुड़े Current Affairs की बात करें तो यहाँ के सीएम योगी आदित्यनाथ ने एनआरआई यूनिफाइड पोर्टल लॉन्च किया है। साथ ही इन्होंने यू राइज पोर्टल भी लॉन्च किया है। You you rise का मतलब है unified reimagined innovation for students empowerment. साथ ही इन्होंने कहा है कि इंडिया की बिगेस्ट फिल्म सिटी नोएडा में सेटअप की जाएगी। और उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने आयुष कवच ऐप भी लॉन्च की है। पेप्सिको ने कहा है कि ये उत्तर प्रदेश में greenfield potato chips production unit setup करेगी। फ्रेंड्स, ये सभी Current Affairs पिछले कुछ महीनों के हैं, ये आपके रिवाइज के लिए हैं, इनको आप अपने एंड से सर्च करके डिटेल में पढ़ सकते हैं। Which state launched integrated model agricultural village scheme in partnership with NABARD? The correct answer is option C. तो उत्तराखंड राज्य ने नाबार्ड के साथ साझेदारी कर एकीकृत मॉडल कृषि ग्राम योजना की शुरुआत की है। इसके तहत जो मेन प्रोविजन है वो ये है कि किसानों को दिए जाने वाला इंटरेस्ट फ्री लोन, इसकी सीमा अब दो लाख से बढ़ाकर तीन लाख कर दी गई है। और इसके तहत जो नाबार्ड है वो किसानों को मैकेनाइज्ड फार्मिंग की ओर अग्रसर करेगा। फ्रेंड्स, मैकेनाइज्ड फार्मिंग का मतलब है कि जो भी एग्रीकल्चर से रिलेटेड वर्क है उसमें मशीन का सहारा लेना, ताकि समय की भी बचत हो सके और काम भी जल्दी हो सके। उत्तराखंड के सीएम है त्रिवेंद्र सिंह रावत, गवर्नर है यहाँ की बेबी रानी मौर्य और यहाँ की समर कैपिटल है गैरसैंण और विंटर कैपिटल है देहरादून। उत्तराखंड से जुड़े अगर कुछ Current Affairs की बात करें पिछले महीनों की, तो आसन कंजर्वेशन रिजर्व, इसे रामसार साइट टैग मिला है। साथ ही उत्तराखंड के सीएम त्रिवेंद्र सिंह रावत ने सौर स्वरोजगार योजना को लॉन्च किया है ताकि यूथ के लिए सेल्फ एम्प्लॉयमेंट शुरू किया जा सके। साथ ही उत्तराखंड सीएम ने first pirul power project launch किया है। पिरुल का मतलब होता है फ्रेंड, जो चीड़ के जो पत्ते होते हैं वो जब सूख जाते हैं तो उन्हें पिरुल बोला जाता है, झड़कर जब सूख जाते हैं तो उन्हें पिरुल बोला जाता है। साथ ही उत्तराखंड सीएम ने आंचल अमृत योजना, इसको भी लॉन्च किया है। Which country has launched no mask no service policy in order to control the spread of COVID-19 virus? The correct answer is option D. तो कोविड नाइनटीन वायरस के प्रसार को नियंत्रित करने के लिए बांग्लादेश ने नो मास्क नो सर्विस नीति की शुरुआत की है और इसके तहत यहाँ पर जो भी ऑफिसेज हैं उनके बाहर ये नोटिस बोर्ड लगा दिया जाएगा जिस पर लिखा होगा no mask no service. Bangladesh की पीएम है शेख हसीना, प्रेसिडेंट हैं अब्दुल हामिद, कैपिटल है ढाका और करेंसी है बांग्लादेशी टका। जो इंडियन स्टेट्स बांग्लादेश के साथ अपनी लैंड बॉर्डर शेयर करते हैं वे आसाम, त्रिपुरा, मेघालय, मिजोरम एंड वेस्ट बंगाल। वेस्ट बंगाल सबसे लंबी बॉर्डर शेयर करता है बांग्लादेश के साथ।
Doctor Neena Malhotra has been appointed as the next ambassador of India to which country? The correct answer is option D. तो डॉक्टर नीना मल्होत्रा को रिपब्लिक ऑफ सैन मेरिनो में भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है। फ्रेंड्स अगेन मैंने आपको पहले क्वेश्चन में ही बताया था, रिपब्लिक ऑफ सैन मेरिनो ये भी एक माइक्रो स्टेट है। मैप से जैसे कि आप देख सकते हैं इटली के अंदर ये एक छोटा सा माइक्रो स्टेट है। और अगर हम हाल ही के अम्बेसडर्स की बात करें जो नियुक्त किए गए हैं, तो राहुल श्रीवास्तव, इन्हें अल्बेनिया में भारत का अम्बेसडर नियुक्त किया गया है। विशाल वी वर्मा, इनको यूनेस्को में भारत का परमानेंट अम्बेसडर नियुक्त किया गया है। मनोज कुमार भारती, इनको इंडोनेशिया में भारत का नेक्स्ट अम्बेसडर नियुक्त किया गया है। प्रदीप कुमार रावत, इनको नीदरलैंड में भारत का नेक्स्ट अम्बेसडर बनाया गया है। जयदीप मजूमदार, इनको होली सी में भारत का नेक्स्ट अम्बेसडर बनाया गया है। देवयानी खोबरागड़े, इनको कंबोडिया में भारत की नई एम्बेसडर बनाई गई हैं ये। तरनजीत संधू, ये इंडिया के एम्बेसडर हैं यूनाइटेड स्टेट्स में, ये हालांकि जनवरी का करंट अफेयर है। Which bank in collaboration with IIT Madras Incubation Cell IIT MIC launched an initiative for funding startups? The correct answer is option B. तो IIT Madras incubation cell के सहयोग से इंडियन बैंक ने स्टार्टअप के वित्त पोषण के लिए एक नई पहल की शुरुआत की है और इस पहल का नाम है IND spring board, जो कि डिस्क्रिप्शन में आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स इसके तहत जो ये आईआईटी मद्रास का इंक्यूबेशन सेल है आईआईटी MIC, ये इन जो यहाँ के जो स्टार्टअप्स हैं उनको रेफर करेगा के लिए और कैश फ्लो में उनकी मदद भी हो सकेगी। और इंडियन बैंक का हेडक्वार्टर्स है चेन्नई में। Recently, Flipkart has acquired what percentage stake in Aditya Birla Fashion? The correct answer is option C. तो हाल ही में फ्लिपकार्ट ने आदित्य बिरला फैशन में 7.8% की हिस्सेदारी का अधिग्रहण किया है और इसके लिए जो कुल कीमत लगी है वो है 1500 करोड़ रुपए। और फ्रेंड्स पिछले दो महीनों में ये दूसरी ऐसी बड़ी डील है। इससे पहले रिलायंस ने फ्यूचर ग्रुप में अपने स्टेक एक्वायर किए हैं 25,000 करोड़ रुपए में। आदित्य बिरला ग्रुप के चेयरमैन है कुमार मंगलम बिरला। और फ्लिपकार्ट की अगर बात करें तो इसने हाल ही में आओ फिर पकड़े रफ्तार इस कैंपेन को लॉन्च किया है और फ्लिपकार्ट ने वॉलमार्ट का जो इंडिया बिजनेस है इसको एक्वायर किया है। Recently, which state CM launched the micro ATM service in rural areas of the state?
The correct answer is option D. तो हाल ही में मेघालय राज्य के मुख्यमंत्री ने राज्य के ग्रामीण क्षेत्रों में माइक्रो एटीएम सेवा का शुभारंभ किया है। मेघालय के चीफ मिनिस्टर हैं कॉनराड के संगमा, यहाँ के गवर्नर हैं सत्यपाल मलिक, कैपिटल है शिलोंग। फ्रेंड्स, कई बार एग्जाम्स में क्वेश्चन आ चुका है कि स्कॉटलैंड ऑफ द ईस्ट किसे कहा जाता है, तो आंसर होगा शिलोंग। अब फ्रेंड्स, ये माइक्रो एटीएम्स क्या होते हैं? देखिए, माइक्रो एटीएम्स जो हैं ये किराना शॉप ओनर जो होते हैं, व्यापारी जो होते हैं, इनके इनको प्रोवाइड कराए जाते हैं। तो इसमें क्या फंक्शन होते हैं, तो इससे कैश डिपॉजिट भी किया जा सकता है और विड्रॉल भी किया जा सकता है, फंड ट्रांसफर भी किया जा सकता है, बैलेंस इंक्वायरी भी की जा सकती है। तो जो भी कस्टमर इनकी शॉप पर आते हैं उनको ये सभी फैसिलिटी प्रोवाइड किया जा सकते हैं। तो एक तरह से ये काफ़ी अच्छा एक डिवाइस है और इसको माइक्रो एटीएम बोला जाता है। Saad Hariri has been reappointed as Prime Minister of which country? The correct answer is option B. तो साद हरीरी को लेबनान के प्रधानमंत्री के रूप में फिर से नियुक्त किया गया है। लेबनान के जो कैपिटल है वो है बेरूत। यहाँ के प्रेसिडेंट है मिशेल आउन। करेंसी है Lebanese pound. Which state launched COVID-19 no tolerance fortnight drive for 14 days to break the COVID-19 transmission chain? The correct answer is option C. तो कोविड नाइन्टीन ट्रांसमिशन चेन को तोड़ने के लिए मिजोरम राज्य ने 14 दिनों के लिए कोविड नाइन्टीन नो टॉलरेंस पखवाड़ा चलाया है। और फ्रेंड्स देखिए, पखवाड़ा बोलते हैं इसको, फोर्टनाइट को। फोर्टनाइट मतलब 14 दिन का जो टाइम पीरियड होता है। और मिजोरम के सीएम है जोरमथंगा, गवर्नर है पीएस श्रीधरन पिल्लई और कैपिटल है Aizawl. PM Narendra Modi launch the Kisan Suryoday Yojana in which state? The correct answer is option B. तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुजरात राज्य में किसान सूर्योदय योजना की शुरुआत की है और इसके तहत किसानों को 16 घंटे की पावर सप्लाई दी जाएगी। साथ ही इन्होंने पेडियाट्रिक हार्ट हॉस्पिटल इसको भी इनोग्रेट किया है, जो कि एक यूनाइट जो कि U N Mehta Institute of Cardiology and Research Centre में स्थापित है। फ्रेंड्स, अगर हम गुजरात से रिलेटेड Current Affairs की बात करें तो गुजरात सीएम ने हाल ही में डिजिटल सेवा सेतु इसको लॉन्च किया है। गुजरात गवर्नमेंट ने साथ ही में मुख्यमंत्री महिला उत्कर्ष योजना की शुरुआत की है। और फ्रेंड्स, विश्व का सबसे बड़ा टॉय म्यूजियम, खिलौनों का जो म्यूजियम होता है, ये गुजरात में बनेगा 1500 करोड़ रुपए की लागत से। Which country pledged to achieve zero carbon emissions by 2060? The correct answer is option C. तो जापान ने 2060 तक शून्य कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य प्राप्त करने का संकल्प लिया है। फ्रेंड्स, यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं योशिहाइड सुगा, एम्परर हैं नारुहिटो और कैपिटल है टोक्यो। फ्रेंड्स, टोक्यो को एडो भी बोला जाता था पहले और ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है एग्जाम्स में।
और यहाँ की करेंसी है जापानीज येन। फ्रेंड्स, जापान में मुख्यतः पांच आइलैंड्स हैं और अगर नॉर्थ से साउथ में हम देखें तो होक्काइडो, होन्शू, शिकोकू, क्यूशू और ओकिनावा। ये भी एग्जाम में पूछा जा चुका है। अगर आप किसी बड़े एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इस पॉइंट को आप नोट कर लें। नॉर्थ से साउथ अरेंज करने के लिए क्वेश्चन पूछा जाता है। पार्लियामेंट है यहाँ की नेशनल डाइट, रिलीजन है शिंटो और काबुकी। फ्रेंड्स, ये जापानीज डांस ड्रामा है। और एक और वर्ड इसमें आता है इकेबाना, ये है friends Japanese art of flower arrangement. तो ये भी क्वेश्चन एसएससी में पूछा जा चुका है, इकेबाना। और यहाँ का नेशनल स्पोर्ट्स है सुमो। और फ्रेंड्स, इसी तरह की एक प्लेज चाइना ने भी की थी, जिसने कहा है कि 2060 तक हम कार्बन न्यूट्रलिटी प्राप्त कर लेंगे। Which High Court became the first in the country to start live streaming proceedings on a YouTube channel? The correct answer is option B. तो YouTube चैनल पर लाइव स्ट्रीमिंग की कार्रवाई शुरू करने वाला देश का पहला हाई कोर्ट है गुजरात हाई कोर्ट और यहाँ के चीफ जस्टिस हैं Vikram Nath. Feni Bridge to be completed by December 2020 will connect which Indian state with Bangladesh? The correct answer is option B. तो फेनी पुल जो कि दिसंबर 2020 तक पूरा हो जाएगा, ये त्रिपुरा राज्य को बांग्लादेश से जोड़ेगा। फ्रेंड्स, इसकी घोषणा की है नितिन गडकरी जी ने। इन्होंने कई सारे हाईवे प्रोजेक्ट्स यहाँ पर लॉन्च किए त्रिपुरा में, तब इन्होंने बताया कि जो अभी अंडर कंस्ट्रक्शन फेनी ब्रिज है ये दिसंबर 2020 तक पूरा हो जाएगा। और फ्रेंड्स, त्रिपुरा में एक टाउन है सबरूम, तो ये इसको बांग्लादेश के रामगढ़ टाउन से कनेक्ट करेगा। त्रिपुरा के सीएम है बिप्लव कुमार देव, यहाँ के गवर्नर हैं रमेश बैस और कैपिटल है अगरतला। फ्रेंड्स, तीन पॉइंट आप याद रखना स्टैटिक जीके के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एक तो Ujjayanta palace, second Neermahal, third Rudrasagar lake. ये तीनों त्रिपुरा में है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। Tata Consultancy Services and which IIT have jointly developed a novel Industry 4.0 technology for remotely controlled factory operations? The correct answer is option D. तो टाटा कंसल्टेंसी सर्विस और आईआईटी खड़गपुर ने संयुक्त रूप से दूर से नियंत्रित फैक्ट्री संचालन के लिए एक अनोखी उद्योग 4.0 तकनीक विकसित की है। फ्रेंड्स, आईआईटी खड़गपुर वेस्ट बंगाल में है। फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर एक टर्म दिख रहा होगा नोवेल, इंडस्ट्री 4.0 के आगे जो लिखा है नोवेल, तो आपने ये शब्द पढ़ा होगा नोवेल कोरोना वायरस में भी। तो नोवेल का मतलब होता है अनोखा, जो पहले ना कभी देखा या सुना गया हो, टोटली डिफरेंट, पहली बार जिसको आप सुन रहे हो, तो इसका मतलब होता है नोवेल। और फ्रेंड्स, अगर क्वेश्चन की बात करें तो इंडस्ट्री 4.0 टेक्नोलॉजी का मतलब जो भी फैक्ट्री ऑपरेशन है उसे रिमोटली कंट्रोल करना और साथ-साथ किसी गड़बड़ी को रियल टाइम में सही करना।
अगर आईआईटी खड़गपुर से जुड़े Current Affairs की बात करें तो इसने एक कोविड टेस्ट भी डेवलप किया है जिसका नाम है कोविरैप। पाँच सौ रुपये इसका चार्ज है और एक घंटे में ये अपना रिजल्ट दे देता है। साथ ही आईआईटी खड़गपुर की टीम ने एल्डरली पीपल की हेल्प करने के लिए केयर फॉर यू इस ऐप को भी बनाया है। साथ ही आईआईटी खड़गपुर ने एक ई क्लासरूम सॉफ्टवेयर डेवलप किया है जिसका नाम है दीक्षक। और आईआईटी खड़गपुर ने अपने कैंपस में academy of classical and folk arts की शुरुआत की है, तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। India and which country held the third bilateral two plus two ministerial dialogue and sign defence pact BECA? The correct answer is option A. तो भारत और यूएसए ने तीसरे द्विपक्षीय टू प्लस टू मंत्री स्तरीय संवाद किए और रक्षा समझौता बेका पर हस्ताक्षर किए हैं। फ्रेंड्स यहाँ से दो क्वेश्चन बन सकते हैं। फर्स्ट तो यही कि two plus two ministerial dialogue ये किन दो कंट्रीज के बीच हुआ, तो इंडिया एंड यूएसए, और दूसरा कि ये कहाँ पर हुआ, तो ये हुआ है न्यू दिल्ली में। तो चार ऑप्शन में दो आपको मिल सकते हैं इंडिया के और दो यूएसए के, तो पूछा जा सकता है कि कहाँ पर हुआ है, तो आंसर होगा न्यू दिल्ली में। फ्रेंड्स देखिए बेका का मतलब है basic exchange and cooperation agreement. तो बेका समझौता भारत को accurate global geo spatial maps या भू स्थानिक डेटा प्रदान करेगा। संवेदनशील और क्लासिफाइड जानकारी को अब दोनों देश एक दूसरे से साझा कर पाएंगे और इस जानकारी के साथ भारत हिंद महासागर में चाइनीज नेवल मूवमेंट को मॉनिटर कर सकेगा। फ्रेंड्स भारत ने इससे पहले तीन इसी तरह के एग्रीमेंट साइन किए हैं। तो फर्स्ट तो है जो कि 2002 में साइन किया गया था, general security and military information agreement. Second है लेमोआ जो कि 2016 में साइन किया गया था, इसका मतलब है logistics exchange memorandum of agreement. Third है कोमकासा जो कि 2018 में साइन किया गया है, communications compatibility and securities agreement. और फ्रेंड्स माइक पॉम्पियो ये यूएस सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं, काफी चर्चा में रहते हैं, तो ये भी आप याद रखना। Mahesh Kanodia has passed away. He was a well known singer of which language? The correct answer is option B. तो महेश कनोडिया जिनका निधन हो गया है, ये गुजरात, गुजराती भाषा के जाने माने गायक थे और ये एमपी भी रह चुके हैं लोकसभा से। और फ्रेंड्स अगले ही दिन इनके भाई एक्टर नरेश कनोडिया इनका भी निधन हो गया है। तो दोनों भाई का निधन हो गया है और ये हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के भी काफ़ी जानने वाले थे और इन्होंने भी ट्वीट करके इनकी दोनों के निधन पर अपना शोक व्यक्त किया है। Who launched virtual festival of Parampara series 2020 National Festival of Music and Dance? The correct answer is option B. तो परंपरा श्रृंखला 2020 राष्ट्रीय संगीत और नृत्य उत्सव, इसका जो इनोग्रेशन किया है वो किया है हमारे vice president M Venkaiah Naidu ji ने और इस फेस्टिवल को ऑर्गेनाइज किया है नाट्य तरंगिनी ने in partnership with the United Nations.
Which space agency confirmed the presence of water on sunlit surface of moon? The correct answer is option A. तो नासा ने चंद्रमा की सनलिट सतह पर पानी की उपस्थिति की पुष्टि की है। फ्रेंड्स, सनलिट सतह का मतलब चंद्रमा की उस सतह से है जहां सूरज की रोशनी हो, और ये कंफर्म हुआ है नासा के stratospheric observatory for infrared astronomy telescope यानी सोफिया टेलीस्कोप के द्वारा। तो इसने कहा है, मतलब इसके द्वारा जो पता लगाया गया है वो है कि जो लूनर सरफेस का जो क्लेवियस क्रेटर है वहां पर वाटर मॉलिक्यूल पाए गए हैं। नासा की फुल फॉर्म आपको मालूम ही होगी, national aeronautics and space administration. What was the theme of the fourth India Energy Forum CERAWeek? The correct answer is option D. Friends, option D right answer है। ये टिक मार्क थोड़ा नीचे आ गया है तो आप ध्यान रखना। तो क्या रहेगा theme? India's energy future in a world of change. और फ्रेंड्स, एक चीज और याद रखना कि भारत का जो रिन्यूएबल टारगेट है, रिन्यूएबल एनर्जी जनरेशन का जो टारगेट है वो 450 गीगावाट है और इसको अचीव करेगा भारत 2030 तक। तो इस तरह के जो टारगेट होते हैं ये भी आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, तो याद रखना 450 gigawatt by 2030। Union Minister of State for Shipping Mansukh Mandaviya inaugurated the direct port entry facility at V O Chidambaram Port. This port is located in which state? The correct answer is option C. तो केंद्रीय शिपिंग राज्य मंत्री मनसुख मांडविया ने वीओ चिदम्बरम पोर्ट पर डायरेक्ट पोर्ट एंट्री सुविधा का उद्घाटन किया है और यह बंदरगाह है तमिलनाडु में। तो फ्रेंड्स, जो ये डायरेक्ट पोर्ट एंट्री फैसिलिटी है इससे लॉजिस्टिक्स कॉस्ट कम होगी, क्योंकि जो कंटेनर्स होते हैं उन्हें पहले दूसरे स्टेशंस पर लाया जाता है जो कि सुबह 10 से शाम के 8 बजे तक ही काम करते हैं, तो उससे डिले हो जाती है। तो इसी वजह से अब direct port entry facility launch की गई है जिससे कि कंटेनर डायरेक्ट पोर्ट पर पहुंचाए जाएंगे। और फ्रेंड्स, जो ये वीओ चिदम्बरम पोर्ट है ये भारत के 12 पोर्ट्स में से एक है। साथ ही अगर हम Current Affairs की बात करें तो भारत का जो 13 मेजर पोर्ट है वो वाधवन इन महाराष्ट्र में डेवलप किया जाएगा। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, इसको भी नोट डाउन कर लीजिएगा। Which F1 race driver got the 92nd career victory by winning the Portugal Grand Prix F1 race and broke the record of Michael Schumacher? The correct answer is option A. तो पुर्तगाल ग्रांड प्रिक्स F1 race जीतकर लुइस हैमिल्टन ने बयानवेवीं करियर की जीत हासिल की और माइकल शूमाकर का रिकॉर्ड तोड़ा। तो फ्रेंड्स, ये इनकी नाइन्टी सेकेंड विक्ट्री थी और माइकल शूमाकर जो कि जर्मन रेस ड्राइवर रह चुके हैं, इनकी वन, ये इनकी विक्ट्रीज रही हैं। तो अगर लुइस हैमिल्टन के बारे में देखें तो ये ब्रिटिश रेसिंग ड्राइवर हैं जो कि मर्सिडीज के लिए कार रेसिंग करते हैं और 2013 में इन्होंने माइकल शूमाकर को रिप्लेस किया था मर्सिडीज के लिए। और फ्रेंड्स एक क्वेश्चन और ये आप याद रखना कि सिल्वर स्टोन सर्किट ये एग्जाम में पूछा जाता है कि ये किस स्पोर्ट से संबंधित है, तो आंसर होगा आपका मोटर रेसिंग। और ये किस देश में है, तो आंसर होगा इंग्लैंड। और लुइस हैमिल्टन की अगर बात करें तो इनको एलजी सिग्नेचर ब्रांड का, एलजी सिग्नेचर का ब्रांड एम्बेसडर भी बनाया गया है हाल ही में। तो ये दोनों पॉइंट आप याद रखना। Who has been appointed as the next High Commissioner of India to the Solomon Islands? Correct answer is option D. तो सोलोमन द्वीप के लिए भारत के अगले उच्चायुक्त होंगे सुशील कुमार सिंघल और यहाँ की कैपिटल है होनियारा। पीएम है मानाशे सोगावारे, करेंसी है सोलोमन डॉलर। फ्रेंड्स अगर हाल ही के हम एम्बेसडर देखें जो नियुक्त किए गए हैं, मनोज कुमार भारती जो कि इंडोनेशिया के एम्बेसडर बनाए गए हैं, देवयानी खोबरागड़े जिन्हें कि कंबोडिया का एम्बेसडर बनाया गया है, नीना मल्होत्रा जिन्हें कि रिपब्लिक ऑफ सैन मैरिनो यहाँ का एम्बेसडर बनाया गया है, और राहुल श्रीवास्तव इनको अल्बेनिया का एम्बेसडर बनाया गया है। Recently which organisation launched RuPay festive carnival? The correct answer is option C. तो हाल ही में एनपीसीआई ने रुपे फेस्टिवल कार्निवल शुरू किया है। इस रुपे फेस्टिवल कार्निवल के तहत एनपीसीआई यानी National Payments Corporation of India RuPay card के थ्रू खरीदारी करने पर 65% तक का डिस्काउंट प्रोवाइड करेगी। एनपीसीआई के नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन हैं विश्व मोहन महापात्रा और इसके एमडी एंड सीईओ हैं मिस्टर दिलीप अश्वे। एनपीसीआई 2008 में बनी एक नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है जो कि कंपनीज एक्ट 2013 के सेक्शन 8 में रजिस्टर्ड है। इसे RBI and Indian banks association द्वारा एस्टेब्लिश किया गया था। एनपीसीआई कई तरह की सर्विसेज प्रोवाइड कराती है जैसे रुपे, IMPS यानी इमीडिएट पेमेंट सर्विस, NACH यानी national automated clearing house, ABPS यानी Aadhaar payment bridge system, NFS यानी नेशनल फाइनेंशियल स्विच, यूपीआई यानी यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस, NETC यानी national electronic toll collection, AEPS यानी Aadhaar enabled payment system and Bharat bill payment system. तो देखिए ये सभी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन बन जाता है कि ये सभी सर्विसेज किसके द्वारा प्रोवाइड कराई जाती हैं, तो आंसर होगा इसका एनपीसीआई।
और फ्रेंड्स, अगर हम एनपीसीआई से रिलेटेड हाल ही के करंट अफेयर की बात करें तो एनपीसीआई ने अपना एक सब्सिडियरी फर्म लॉन्च की है एनआईपीएल, जिसकी फुल फॉर्म है एनपीसीआई इंटरनेशनल पेमेंट्स लिमिटेड। और इसके जो सीईओ बनाए गए हैं ये है रितेश शुक्ला। तो इंटरनेशनल मार्केट्स में अपनी सर्विसेज एक्सपेंड करने के उद्देश्य से ये फर्म बनाई गई है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जिनका भी पेपर है SBI क्लर्क मेंस का, तो उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखना। इसके सीईओ हैं Ritesh Shukla. Which ride hailing app introduced a new safety policy known as mask verification feature in India? The correct answer is option C. तो उबर ने भारत में मास्क सत्यापन सुविधा के रूप में ज्ञात एक नई सुरक्षा नीति पेश की है। तो फ्रेंड्स, इस फीचर के तहत उबर उन राइडर्स से जिन्होंने अपनी लास्ट ट्रिप में मास्क नहीं पहना था उनसे रिक्वेस्ट करेगा कि मास्क लगाकर अपनी सेल्फी सेंड करें ताकि नेक्स्ट ट्रिप के लिए आपकी बुकिंग की जा सके। Which state launched Young Advocates Welfare Fund? The correct answer is option C. तो तमिलनाडु राज्य ने युवा अधिवक्ता कल्याण कोष का शुभारंभ किया है और इसके तहत जो भी लॉ ग्रेजुएट्स हैं तो उनको दो साल तक के लिए तीन हजार रुपये की फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड कराई जाएगी पर मंथ। और फ्रेंड्स, यहाँ के सीएम है ई के पलनीस्वामी, गवर्नर है बनवारी लाल पुरोहित और कैपिटल है चेन्नई। और फ्रेंड्स, अगर हम तमिलनाडु से जुड़े Current Affairs की बात करें तो यहाँ के सीएम ने ये प्लेज ली है कि ये अपनी आइज डोनेट करेंगे। साथ ही तमिलनाडु गवर्नमेंट ने स्मार्ट ब्लैक बोर्ड स्कीम इसको इम्प्लीमेंट किया है। Who launched the electricity access in India and benchmarking distribution utilities report? The correct answer is option D. तो friends, NITI Aayog, smart power India, Rockefeller foundation, तो इन सभी ने मिलकर भारत में इलेक्ट्रिसिटी एक्सेस और बेंचमार्किंग डिस्ट्रीब्यूशन यूटिलिटीज इस रिपोर्ट को लॉन्च किया है। तो इस रिपोर्ट में प्रधानमंत्री सहज बिजली हर घर योजना और दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना, इन सभी के बेनिफिट्स हाईलाइट किए गए हैं। 92% कस्टमर्स के 50 मीटर दायरे में इलेक्ट्रिसिटी इंफ्रास्ट्रक्चर अवेलेबल है और 85% कस्टमर्स के यहाँ इलेक्ट्रिसिटी मीटर कनेक्शंस हैं और 83% हाउस होल्ड कस्टमर्स को इलेक्ट्रिसिटी प्राप्त हो रही है। तो इस रिपोर्ट का ये निचोड़ है। Who succeeded Aditya Puri as CEO and MD of HDFC Bank? The correct answer is option C. तो HDFC बैंक के सीईओ और एमडी के रूप में आदित्य पुरी का स्थान लिया है शशिधर जगदीशन ने। हालांकि ये अपॉइंटमेंट अगस्त की है, लेकिन इन्होंने जो कार्यभार संभाला है वो अब 27 अक्टूबर को संभाला है। और फ्रेंड्स, HDFC बैंक का हेडक्वार्टर्स है मुंबई में और इसका स्लोगन है we understand your world.
Which e-commerce company launched Delivering Smiles program to support the education of students from marginalized communities? The correct answer is option B. तो उपेक्षित समुदायों के छात्रों की शिक्षा में सहयोग करने के लिए अमेजॉन कंपनी ने डिलीवरिंग स्माइल्स कार्यक्रम की शुरुआत की है। और फ्रेंड्स, इसके तहत जो अमेजॉन है ये 5000 four G enabled tablet computers 18 NGOs के साथ पार्टनरशिप करके और गवर्नमेंट के साथ पार्टनरशिप करके जो भी नीडी बच्चे हैं उनको प्रोवाइड कराएगा। और फ्रेंड्स, अगर अमेजोन से रिलेटेड Current Affairs की बात करें तो इसने एक कैंपेन लॉन्च किया है, कितने में मिला। साथ ही एक और कैंपेन है, इतना आसान है। और फ्रेंड्स, ये वाला Current Affairs काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अमेजोन ने हाल ही में सेल्फ ड्राइविंग स्टार्टअप जूक्स को एक्वायर किया है। Which country has the highest proportion of LGBTQ plus MPs in world? The correct answer is option D. तो विश्व में LGBTQ plus MPs का अनुपात सबसे ज़्यादा न्यूजीलैंड में है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हाल ही में आपको पता होगा कि जो यहाँ की पीएम है जेसिंडा आर्डर्न, इनको सेकंड टर्म के लिए चुना गया है। तो अब इस बारी जो यहाँ पर नए मेंबर्स आए हैं तो उनमें 11 मेंबर, टोटल 120 यहाँ पर जो पार्लियामेंट की जो स्ट्रेंथ है वो 120 है, तो इसमें 11 मेंबर ये नए जो इंक्लूड किए गए हैं ये LGBTQ plus members से हैं और जो कि 9% अगर आप कैलकुलेट करें तो बैठते हैं। तो इससे पहले यूके में सबसे ज़्यादा एमपीज थे एलजीबीटी कम्युनिटीज़ के, तो यूके में तो 650 सीट्स हैं और तो और केवल 45 यहाँ पर एलजीबीटी थे, तो अराउंड 6.9% बैठते हैं। तो यहाँ पर न्यूजीलैंड के अब ज़्यादा हो गए 9%। फ्रेंड्स, एलजीबीटी का मतलब तो आपको मालूम ही होगा कि lesbian, gay, bisexual and transgender, और क्यू का मतलब है क्वीर। और फ्रेंड्स, एक बात और याद रखना, जो एलजीबीटी कम्युनिटीज़ है इनको रेनबो कम्युनिटी भी कहते हैं। और न्यूजीलैंड की पीएम है जेसिंडा आर्डर्न, कैपिटल है वेलिंगटन और करेंसी है न्यूजीलैंड डॉलर। और फ्रेंड्स, हाल ही में न्यूजीलैंड का पासपोर्ट सबसे पावरफुल और यूएस का 21वें नंबर पे और भारत का 58वें नंबर का पावरफुल पासपोर्ट बनाया गया, बताया गया है। और ये पासपोर्ट जो पावरफुल जो लिस्ट निकाली गई है ये है आर्टन कैपिटल इंडेक्स द्वारा। तो आर्टन कैपिटल ये एक, ये एक एडवाइजरी, फाइनेंशियल एडवाइजरी फर्म है, तो इसने ये रिपोर्ट जारी की है जिसमें न्यूजीलैंड का पासपोर्ट सबसे पावरफुल बताया गया है।
Union Education Minister Ramesh Pokhriyal Nishank virtually inaugurated the DST IIEST Solar PV Hub in which state? The correct answer is option D. तो रमेश पोखरियाल निशंक जो कि एजुकेशन मिनिस्टर हैं, इन्होंने DST IIEST solar PV hub ये लॉन्च किया है IIEST Shibpur जो कि वेस्ट बंगाल में है। और वेस्ट बंगाल की सीएम है ममता बनर्जी, गवर्नर हैं जगदीप धनखड़, कैपिटल है कोलकाता। और वेस्ट बंगाल जो है ये उड़ीसा, झारखंड, बिहार, सिक्किम, आसाम, बांग्लादेश, भूटान और नेपाल के साथ अपनी लैंड बॉर्डर शेयर करता है। फ्रेंड्स, जो ये हब बनाया गया है तो ये हब राष्ट्रीय और स्थानीय उद्योगों, अनुसंधान संस्थानों और स्टार्टअप्स को बिना किसी रुकावट के सौर ऊर्जा की दिशा में ले जाने के लिए मदद करेगा। आगे बढ़ते हैं। Which country hosted the 19th meeting of the Shanghai Cooperation Organization SCO Ministers of Foreign Economy and Foreign Trade? The correct answer is option A. तो भारत ने SCO की जो ministers of foreign economy and foreign trade इस मीटिंग को होस्ट किया है। और फ्रेंड्स, हाल ही में भारत ने एक और मीट को ऑर्गेनाइज किया था, हेड किया था, ये थी मिनिस्टर्स ऑफ जस्टिस। तो SCO के जितने भी मेंबर्स हैं इनकी एक मीटिंग हुई थी मिनिस्टर्स ऑफ जस्टिस की, इसको भी इंडिया ने हेड किया था। तो ये दोनों आप याद रखना। ये बात इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो ब्रिक्स और SCO इसकी जो चेयरमैनशिप है इस साल के लिए वो रशिया के पास है। तो ज़्यादातर मीटिंग्स रशिया में हुई हैं, जैसे कि SCO फॉरेन मिनिस्टर्स की मीट भी रशिया में हुई है और डिफेंस मिनिस्टर्स की मीट भी रशिया में हुई है। फ्रेंड्स, थोड़ा शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन इसके बारे में जान लेते हैं। तो 15 जून 2001 में शंघाई जो कि चाइना में है, यहाँ पर इसकी स्थापना की गई थी Kazakhstan, China, Kyrgyzstan, Russia, Tajikistan द्वारा। फिर इसमें उज्बेकिस्तान को भी ऐड किया गया। और फ्रेंड्स, इसकी जो सुप्रीम डिसीजन मेकिंग बॉडी होती है उसका नाम होता है हेड्स ऑफ स्टेट काउंसिल। और रशियन और चाइनीज इसकी ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं। और इसके दो परमानेंट बॉडीज हैं, एक तो है SCO का सेक्रेटेरिएट जो कि बीजिंग में है और दूसरा है रेट्स यानी रीजनल एंटी टेररिस्ट स्ट्रक्चर, ये ताशकंद में है। फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है PCS में भी कि जो रेट्स है RATS ये किस ऑर्गेनाइजेशन का एक अंग है, एक परमानेंट बॉडी है। तो याद रखना SCO की एक परमानेंट बॉडी है। साथ ही फ्रेंड्स, जो SCO के सेक्रेटरी जनरल्स हैं या फिर रेट्स के जो काउंसिल ऑफ हेड्स हैं, इनकी जो अपॉइंटमेंट होती है वो 3 साल के लिए होती है। और SCO में 8 मेंबर्स हैं, India, Kazakhstan, China, Kyrgyzstan, Pakistan, Russia, Tajikistan और उज्बेकिस्तान। फ्रेंड्स, इंडिया और पाकिस्तान ने 2005 में SCO को ऑब्जर्वर के रूप में ज्वाइन किया था और 2017 में इन्हें फुल मेंबर बना दिया गया है। अब SCO के केवल 4 ऑब्जर्वर स्टेट्स हैं, अफगानिस्तान, बेलारूस, ईरान और मंगोलिया।
Which IIT developed a low-cost membrane technology to produce psychoactive drugs and anti-aging compounds from wide range of agricultural resources? The correct answer is option D. तो आईआईटी गुवाहाटी के प्रोफेसर मिहिर कुमार पुरकेत, इन्होंने कृषि संसाधनों की विस्तृत श्रृंखला से साइकोएक्टिव दवाओं और एंटी एजिंग यौगिकों का उत्पादन करने के लिए कम लागत वाली झिल्ली तकनीक का विकास किया है। फ्रेंड्स, आईआईटी गुवाहाटी से अगर जुड़े हुए Current Affairs की बात करें तो आईआईटी गुवाहाटी ने कुछ नए तरीके ज्ञात किए हैं जिससे कि जो अल्जाइमर डिजीज़ होती है इसके कारण जो मेमोरी लॉस होता है तो उससे बचा जा सकता है। साथ ही आईआईटी गुवाहाटी ने इंपीरियल कॉलेज लंदन इसके साथ मिलकर नैनो पार्टिकल मेटाग्रिड डेवलप किया है। Mandi district of which state और UT has bagged top position among 30 districts for successful implementation of Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana? The correct answer is option C. तो प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के सफल कार्यान्वयन के लिए हिमाचल प्रदेश राज्य के मंडी जिले ने टॉप 30 जिलों में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है। और फ्रेंड्स, ये जो रैंक है ये जारी की गई है रूरल डेवलपमेंट मिनिस्ट्री द्वारा। और फ्रेंड्स, अगर हम हिमाचल प्रदेश की बात करें तो ये जम्मू एंड कश्मीर, लद्दाख, पंजाब, हरियाणा, उत्तराखंड, यूपी और Tibet autonomous region in China, इन सबसे लैंड बॉर्डर शेयर करता है। और फ्रेंड्स, अगर प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना की बात करें तो इसका फेज़ वन 25 दिसंबर 2000 सन 2000 में लागू किया गया था। फेज सेकंड 2013 में अप्रूव हुआ और फेज थर्ड ये 2019 में अप्रूव किया गया। Prime Minister Narendra Modi inaugurated Arogyavan, Arogya Kutir, Ekta Mall and Children Nutrition Park at which place in Gujarat? The correct answer is option B. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुजरात के केवड़िया में आरोग्यवन, आरोग्य कुटीर, एकता मॉल और बाल पोषण पार्क का उद्घाटन किया है। फ्रेंड्स, आरोग्यवन में 380 विभिन्न प्रजातियों के 5 लाख से अधिक पौधे लगाए गए हैं। आरोग्य कुटीर एक ट्रेडिशनल ट्रीटमेंट फैसिलिटी सेंटर है जिसका नाम है Santhigiri wellness centre. Ekta mall में हैंडीक्राफ्ट्स एंड ट्रेडिशनल आइटम्स ये सभी रखे गए हैं। एंड चिल्ड्रन न्यूट्रिशन पार्क विश्व का पहला टेक्नोलॉजी ड्रिवन न्यूट्रिशन पार्क है। और गुजरात की अगर बात करें तो इसके सीएम है विजय रूपानी, गवर्नर है आचार्य देवव्रत और कैपिटल है गांधीनगर। गुजरात से जुड़े Current Affairs की अगर बात करें तो 24 अक्टूबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यहाँ पर किसान सूर्योदय योजना किसानों के लिए लॉन्च की। साथ ही यहाँ के सीएम ने डिजिटल सेवा सेतु भी लॉन्च किया है और यहाँ की गवर्नमेंट ने मुख्यमंत्री महिला उत्कर्ष योजना इसको भी लॉन्च किया है। ये आपके रिवीजन के पर्पस के लिए है, डिटेल के लिए आप इसको खुद से सर्च करें।
और साथ ही फ्रेंड्स, गुजरात में 1500 करोड़ रुपए की लागत से विश्व का सबसे बड़ा टॉय म्यूजियम भी बनेगा। आगे बढ़ते हैं। Who developed a simple and secure messaging application named the Secure Application for Internet, SHI? The correct answer is option D. Secure Application for Internet नाम से एक सरल और सुरक्षित मैसेजिंग एप्लीकेशन इंडियन आर्मी द्वारा डेवलप की गई है। तो ये app friends end to end secure voice, text and video calling की सर्विस प्रोवाइड कराती है। साथ ही फ्रेंड्स इसी तरह की ऐप है GIMS यानी गवर्नमेंट इंस्टेंट मैसेजिंग सिस्टम, जिसे बनाया है नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सिस्टम ने। फ्रेंड्स जो ये नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर है एनआईसी, तो ये जो है गवर्नमेंट की जितनी भी ऑफिशियल वेबसाइट्स हैं इनको संचालित करता है। साथ ही फ्रेंड्स इसी तरह की एक ऐप है संवाद ऐप, जिसे सी डॉट ने बनाया है। ये भी secure calling, text, news feeds ये सभी सर्विसेज प्रोवाइड कराता है। तो एनआईसी की आप फुल फॉर्म याद रखना, national informatics centre. Who released world's first Scientoon book entitled Bye Bye Corona? The correct answer is option D. तो विश्व की पहली साइंटून आधारित पुस्तक बाय बाय कोरोना आनंदीबेन पटेल द्वारा जारी की गई है। आनंदीबेन पटेल उत्तर प्रदेश की गवर्नर हैं, साथ ही साथ ये मध्य प्रदेश की भी गवर्नर हैं, जहां पर ये अतिरिक्त कार्यभार संभाल रही हैं। और जो ये बाय बाय कोरोना साइंटून है, इसको लिखा है डॉक्टर प्रदीप श्रीवास्तव ने। फ्रेंड्स साइंटून का मतलब है साइंस प्लस कार्टून, ऐसा कार्टून जिसमें साइंस से जुड़ी कम्युनिकेशंस दर्शाई गई हों। Which Central Armed Police Force organized Fit India Walkathon at Jaisalmer, Rajasthan? The correct answer is option C. तो राजस्थान के जैसलमेर में आईटीबीपी ने फिट इंडिया वॉकथन का आयोजन किया है और इस वॉकथन को फ्लैग ऑफ किया है union sports minister Kiren Rijiju ने। साथ ही इनका साथ दिया है एक्टर विद्युत जामवाल ने। और आईटीबीपी की फुल फॉर्म है इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस और ये मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर काम करती है और आईटीबीपी के डीजी हैं SS Deswal. Which state has become the first state in the country to fix the minimum support price for vegetables? The correct answer is option C. तो सब्जियों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी एमएसपी तय करने वाला देश का पहला राज्य केरल बना है और केरल ने कहा है कि जो भी प्रोडक्शन कॉस्ट होगी उससे 20% ऊपर एमएसपी तय किया जाएगा। केरल के सीएम है पिनराई विजयन, गवर्नर है आरिफ मोहम्मद खान और कैपिटल है तिरुवनंतपुरम।
फ्रेंड्स, एमएसपी मतलब मिनिमम सपोर्ट प्राइस, यानी गवर्नमेंट एक ऐसा न्यूनतम मूल्य निर्धारित कर देती है जिससे नीचे किसानों की फसल को नहीं लिया जाएगा, उससे ऊपर ही रेट दिया जाएगा ताकि किसान का शोषण ना हो सके। और एमएसपी 22 <clears throat> क्रॉप्स के लिए निर्धारित की जाती है। शुगर के लिए फेयर एंड र्यूमरेशन प्राइस ये दिया जाता है। तो कितना हो गया? 22 क्रॉप्स प्लस 1 शुगर, जिसके लिए फेयर एंड र्यूमरेटिव प्राइस दिया जाता है। तो जो 22 क्रॉप्स हैं उनमें 14 खरीफ, 6 रबी और 2 कमर्शियल, इनके लिए एमएसपी तय की जाती है। साथ ही फ्रेंड्स, पब्लिक एजुकेशन में फुली डिजिटल होने वाला केरल पहला स्टेट है। और केरल ने अपना ड्रैगन फ्लाई फेस्टिवल भी मनाया है जिसे बोलते हैं Thumbi Mahotsavam. Which IIT has developed transistors with biodegradable gelatin as an electrical insulator which may be utilized as a breath analyzer? The correct answer is option D. तो आईआईटी जोधपुर ने एक इलेक्ट्रिकल इंसुलेटर के रूप में बायोडिग्रेडेबल जिलेटिन के साथ ट्रांजिस्टर विकसित किया है जिसे एक श्वसन विश्लेषक के रूप में उपयोग किया जा सकता है। फ्रेंड्स, इस तरह के क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं और पूछे जाते हैं। ये जो भी आईआईटी वगैरह अपना शोध करते हैं या फिर कोई इन्वेंशन करते हैं तो ये क्वेश्चन आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसकी अलग से वीडियो भी हमने प्रोवाइड की हुई है आपको जनवरी से लेकर अक्टूबर की, जिसमें जितने भी आईआईटी चर्चा में रही हैं उनसे रिलेटेड न्यूज़ आपको बताई गई है, तो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। Recently, in which Indian state 100 million years old fish named Enigmachna golem was discovered? The correct answer is option A. तो हाल ही में भारत के केरल राज्य में एनिग्मा चन्ना गोलम नामक 100 मिलियन वर्ष पुरानी मछली देखी गई है। और फ्रेंड्स, जो ये गोलम नाम है ये रखा गया है लॉर्ड ऑफ द रिंग्स के कैरेक्टर्स के नाम पर। साथ ही इसकी एक सिस्टर स्पीसीज भी पाई गई है जिसका नाम है Aenigmachanna Mahabali. Which corporation has topped the Forbes list of world's best employer 2020? The correct answer is option D. तो विश्व की सर्वश्रेष्ठ बेस्ट एम्प्लॉयर है आपकी सैमसंग कंपनी और इसका हेडक्वार्टर है, सॉरी सैमसंग इलेक्ट्रॉनिक्स जो है ये साउथ कोरियन कंपनी है। और अगर इंडिया की बात करें तो इंडिया में बेस्ट एम्प्लॉयर है एचसीएल टेक्नोलॉजीज जो ग्लोबली थर्टीथ पोजीशन पर है। Who is the new chairman of the Federation of Indian Fantasy Sports? The correct answer is option B. तो Federation of Indian Fantasy Sports के नए अध्यक्ष बनाए गए हैं बिमल जुल्का। और ये किससे चार्ज लेंगे? ये टेक ओवर करेंगे जॉन लॉफेजन से।
Which state launched Dharani web portal for land and property registrations? The correct answer is option B. तो तेलंगाना राज्य ने भूमि और संपत्ति पंजीकरण के लिए धरणी वेब पोर्टल लॉन्च किया है। और फ्रेंड्स, यहाँ के सीएम है के चंद्रशेखर राव, गवर्नर है यहाँ की तमिलसई सुंदरराजन, कैपिटल है हैदराबाद। फ्रेंड्स, जो ये धरणी ऐप है इससे क्या होगा, जितने भी लैंड रिकॉर्ड्स हैं और प्रॉपर्टी रजिस्ट्रेशन हैं इन सबको डिजिटाइज किया जाएगा ताकि ह्यूमन इंटरफेस काफ़ी कम हो सके और जो भी ग्राफ्ट केसेस होते हैं या फिर करप्शन होते हैं वो कम हो सके। और फ्रेंड्स, तेलंगाना जिन राज्यों से अपना बॉर्डर शेयर करता है वो है महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, कर्नाटका एंड आंध्र प्रदेश। इस मैप से आप देख सकते हैं। Keshubhai Savdas Bhai Patel passed away recently. He was the former chief minister of which Indian state? The correct answer is option B. तो केशुभाई सवदास भाई पटेल का हाल ही में निधन हो गया है। ये गुजरात राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं। तो कुछ महीनों के लिए उन्नीस सौ पचानवे में ये मुख्यमंत्री रहे। उसके बाद मार्च उन्नीस सौ अट्ठानवे से अक्टूबर 2001 तक ये गुजरात राज्य के मुख्यमंत्री रहे। Which actor has been awarded the Lifetime Achievement Award at the India International Film Festival of Boston? The correct answer is option A. तो ओमपुरी को बोस्टन के इंडिया इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया है। तो ये तो अब रहे नहीं है ओमपुरी, तो इनकी तरफ से इस इनकी फैमिली ने इस अवार्ड को वर्चुअली स्वीकार किया है। और फ्रेंड्स, इसी अवार्ड की अगर बात करें तो मलयालम फिल्म खांती, इसको बेस्ट फीचर फिल्म अवार्ड मिला है। साथ ही बेस्ट एक्टर मेल ये मिला है विक्टर बनर्जी को और बेस्ट एक्टर फीमेल का अवार्ड मिला है शैलजा अम्बू को। Recently, a new plant species named Ecinops sahyadricus has been discovered. In which Indian state was this new species found? The correct answer is option 4. तो हाल ही में एसिनॉप्स सह्याद्रिक नाम की एक नई पादप प्रजाति की खोज की गई है। यह नई प्रजाति भारत के महाराष्ट्र राज्य में पाई गई है। साथ ही फ्रेंड्स, आप हमें Telegram पर जरूर ज्वाइन करें। यहाँ पर इंपॉर्टेंट ई बुक्स और करंट क्विजेस हम आपको प्रोवाइड कराते रहते हैं। तो सिंपली आप Telegram पर जाइए, हमारा चैनल आप टाइप कीजिए और आपको चैनल मिल जाएगा और इसको ज्वाइन कर लीजिए। साथ ही आप डिस्कशन फोरम में भी जुड़ सकते हैं Telegram के। तो वहाँ पर देखिए बच्चे अपना डिस्कशन करते रहते हैं और जो भी उनकी क्वेरी है उसको वहीं के वहीं सॉल्व कर दिया जाता है।
साथ ही फ्रेंड्स, यहाँ पर Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, तो यहाँ से आप Current Affairs देख सकते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट Current Affairs हैं, तो आप एक बार इनको ज़रूर देखिए। और आपको ये वीडियो कैसी लगी ये आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, और वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। Thank you guys.